दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं snapchat से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों अगर आप snapchat यूजर है तो इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, अगर आप snapchat पर अपने किसी फ्रेंड या किसी रिलेटिव को मैसेज सेंड करते हैं, अगर आपका मैसेज सेंड नहीं होता है और आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, देखिए मैं दिखाता हूँ यहाँ से मैसेज भेजकर failed to send. तो अगर आपको भी इस तरह का एरर आता है, आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है, तो आपको हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहना है। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन से चार मेथड बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन होने वाला है। तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको एक काम कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना है, ताकि दोस्तों उन लोगों की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। यहाँ से हमें बिल्कुल ही बैक आ जाना है। फर्स्ट स्टेप के अंदर हमें एक बार अपने इंटरनेट कनेक्शन को भी जांच लेना है। कई बार इंटरनेट की स्पीड स्लो होने के कारण भी हमें इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है। आपको अपने नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको फ्लाइट मोड देखने को मिलेगा, जिसको हम एरोप्लेन मोड भी बोलते हैं। आपको एक बार इस पर क्लिक करने के बाद दोबारा से आपको कुछ सेकंड्स का वेट करने के बाद अगेन टैप करना है, जिसके बाद ये डिसेबल हो जाएगा और आपके इंटरनेट और आपके नेटवर्क के अंदर किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होगी वो यहाँ से ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी। अगर दोस्तों फिर भी प्रॉब्लम सेम एज it is बनी हुई है, फिर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फिर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको ऐप्स वाला ऑप्शन ढूंढना है, इस पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप्स पर टैप करना है। तो इस तरह का पेज आपके सामने आएगा। आपको यहाँ ऊपर सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है snapchat. snapchat वाली एप्लीकेशन आपके सामने आ जाती है, आपको इस पर टैप करना है, जिसके बाद इस तरह का पेज आएगा। आपको यहाँ तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, force stop, uninstall, clear data. आपको दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर अगर ये फोर्स स्टॉप इनेबल हो रखा है तो इसको डिसेबल करना है, क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, क्लियर कैच कर देना है। फिर आपको ऐप परमिशन पर क्लिक करना है और यहाँ से जितनी ये परमिशन है इनको कुछ इस तरह से आपको अलाउ करना है। फिर आपको यहाँ से बैक आने के बाद डाटा यूसेज वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको ये चेक करना है, इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन अगर डिसेबल हो रखा है तो आपको इनको इनेबल करना है। फिर आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। यहाँ जैसे ही प्ले स्टोर ओपन होता है ऊपर ही आपको सर्च बार दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है snapchat. snapchat वाली एप्लीकेशन निकल कर आ जाएगी। आपको अगर इस तरह से अपडेट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है तो आपको अपने snapchat को यहाँ से अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद आपको दोबारा से अपने snapchat को ओपन करना है और अपने किसी फ्रेंड को मैसेज सेंड करके देख लेना है। हंड्रेड एंड परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है यहाँ से सोल्व हो जाएगी। अगर फिर भी कोई बंदा रह जाता है तो फाइनली दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जो आपका snapchat एप्लीकेशन है आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है, ऐप इन्फो पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके सामने पहले वाला इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर इस बार आपको मैनेज स्पेस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको डिलीट ऐप डाटा पर क्लिक करना और यहाँ से कर देना है इसको डिलीट। डिलीट करने के बाद आपको बिल्कुल बैक आना, अपने snapchat एप्लीकेशन को दोबारा से लॉगिन करना। लॉगिन करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं और अपने किसी फ्रेंड को मैसेज सेंड करने के लिए जाते हैं तो गाइज हंड्रेड एंड परसेंट जो आपका मैसेज है वो दूसरे बंदे के पास चला जाता है और आपको दोबारा से फिर किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं होती है। तो दोस्तों आप देख भी सकते हैं मैंने मैसेज सेंड करके आपको दिखा दिया है, हमारी जो प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो चुका है। तो आपको भी इन स्टेप्स को फॉलो करना आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन होने वाला है। तो आज वाली इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.